Hi everyone, welcome back to my channel. So आज की ये वीडियो weightloss के बारे में है कि हम अपना वजन कम कैसे कर सकते हैं। सो weightloss करने के लिए जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है आपके अंदर का कॉन्फिडेंस। सबसे पहले आपको अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाना होगा कि हाँ, हम ये चीज़ कर सकते हैं, तभी हम अपना वजन कम कर पाएंगे। weightloss करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की या फिर बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस आप अपनी लाइफ स्टाइल यानी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में थोड़ा सा चेंजेस करके अपना वजन कम कर सकते हो और एक अच्छा सा फिगर पा सकते हो। सो, आपके वजन को कम करने के लिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कुछ चीज़ें बताती हूँ जिसे फॉलो करके आप भी अपना वजन कम कर सकते हो। सबसे पहले हमें डेली मॉर्निंग में उठकर वॉक करना है। आपको एक दिन में ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ बीस से पच्चीस मिनट ही वॉक करना है। बस आपको इतना याद रखना है कि वॉक आपको डेली करना है, आपको इसे बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि हमारे शरीर के वजन को गिराने के लिए वॉक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। अब बारी आती है एक्सरसाइज की। एक्सरसाइज आपको बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि बहुत ज़्यादा वर्कआउट हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। आपके बॉडी को रेस्ट करने की भी ज़रूरत होती है, इसीलिए आपको हफ्ते में सिर्फ चार से पाँच दिन ही एक्सरसाइज करना है और बाकी दिन आपको स्किप कर देना है। एक दिन में आपको सिर्फ फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट he exercise करना है, that's it. ये तो बात हो गई वॉक और एक्सरसाइज की। इसके अलावा हमें डेली मॉर्निंग में खाली पेट एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच शहद मिलाकर ज़रूर पीना है, क्योंकि यह हमारी बॉडी में जमा एक्स्ट्रा फैट को निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। और हाँ, हमें ग्रीन टी भी ज़रूर पीना है। ग्रीन टी आप चाहो तो रात में खाना खाने के बाद भी पी सकते हो और चाहो तो मॉर्निंग में भी पी सकते हो। ग्रीन टी भी हमारे पेट में जमा चर्बी को निकालने के लिए यूज़फुल होता है। अब बात आ जाती है खाने की। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम क्या खाएं कि हमारा वजन कम होना स्टार्ट हो जाए, हमारे लिए क्या सही है। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आप सब कुछ खा सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि वजन कम करने के लिए आपको अलग से डाइट लेने की ज़रूरत है। बस आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आप जो भी खाओ उसे आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में खाओ। आजकल लोगों को सबसे ज़्यादा जंक फूड खाना पसंद है, तो अगर आपने मॉर्निंग में कोई चीज़ खा ली है तो आपको दोबारा वो चीज़ रिपीट नहीं करनी है। अगर हमने मॉर्निंग में कोई चीज़ खा ली है तो इवनिंग में हमें उस चीज़ को स्किप कर देना है। वज़न कम करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है वॉक। आपको इसे डेली ज़रूर करना है और इसे करने के बाद एक महीने के अंदर आपका वज़न गिरना स्टार्ट हो जाएगा। बस आपको अपने आलस्य को छोड़कर खुद के माइंड को मोटिवेट करना है। देखो, वजन होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जब हमारे शरीर में वजन बढ़ने लगता है तो उसके साथ साथ कई बीमारियां भी हमें घेर लेती हैं, जो कि हमारे लिए जानलेवा होती हैं। इसीलिए आप आलस्य को छोड़कर अगर वजन कम कर लोगे तो वो आपके लिए ही अच्छा है। उसके बाद आप और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखोगे और जो भी कपड़े पहनोगे वो आपको सूट करेगा।
इसीलिए अगर आप भी वजन कम करने की सोच रहे हो तो आज से ही वजन कम करना स्टार्ट कर दो। ऐसा कुछ नहीं है कि आप जिम जाकर ही वजन कम कर सकते हो, आप घर पर भी रहकर अपना वजन कम कर सकते हो। बस आपको इन छोटे छोटे स्टेप को आज से ही फॉलो करना स्टार्ट कर देना है और महीने भर के अंदर आपका वजन गिरना स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइस, ये था मेरा weightloss करने के लिए कुछ छोटे छोटे स्टेप्स। आप भी इसे फॉलो करके अपना वजन कम कर सकते हो। आपको डेली मॉर्निंग में वॉक करना है, उसके बाद आपको एक्सरसाइज करना है। लेकिन याद रखिएगा कि एक्सरसाइज आपको डेली नहीं करना है, आपको इसे हफ्ते में एक से दो दिन स्किप कर देना है। खाने में आप सब कुछ खा सकते हो, आपको अलग से परहेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस हाँ, आप जो भी खाओ आप उसे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में खाओ, क्योंकि एक अच्छा खाना भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपको ग्रीन टी ज़रूर से पीनी है और हाँ, आपको ठंड बहुत ज़्यादा ठंडा पानी और कोल्ड ड्रिंक्स अवॉइड करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा पानी भी हमारे शरीर में फैट जमा करता है। I hope कि आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।